नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूं वह है RO/ARO समीक्षा अधिकारी से संबंधित वीडियो है, जो 13 सितंबर को एग्जाम होने जा रही है उसके परिप्रेक्ष्य में। और आज जो वीडियो में लाया हूं टॉप 50 विलोम शब्द है जो अक्सर एग्जाम्स में रिपीट किए जाते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें प्राचीन का विलोम है, तो प्राचीन का विलोम क्या होगा? अर्वाचीन। क्वेश्चन नंबर दो है, यश का विलोम है, तो यश का विलोम क्या होगा? अपयश। क्वेश्चन नंबर तीन है, संश्लेषण का विलोम है, तो संश्लेषण का क्या होगा? विश्लेषण। क्वेश्चन नंबर चार है, नैसर्गिक का विलोम है, तो नैसर्गिक का विलोम होगा कृत्रिम। क्वेश्चन नंबर पाँच है, अवरोह का विलोम है, तो अवरोह का विलोम क्या होगा? तो अवरोह का विलोम हो जाएगा आरोह। क्वेश्चन नंबर छः है, बहिरंग, तो बहिरंग का विलोम क्या होगा? बहिरंग का हो जाएगा अतरंग। क्वेश्चन नंबर सात है, छली का विलोम है, तो छली का विलोम क्या होगा? निश्चल। क्वेश्चन नंबर आठ है, भोगी का विलोम है, तो भोगी का होगा योगी। क्वेश्चन नंबर नौ है, ऐश्वर्य का विलोम है, तो ऐश्वर्य का आंसर होगा अनैश्वर्य। क्वेश्चन नंबर दस है, भौतिक का विलोम है, तो भौतिक का विलोम होगा आध्यात्मिक, आंसर होगा बी आध्यात्मिक। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, तमस का विलोम है, तो तमस का विलोम होगा ज्योतिर्मय। क्वेश्चन नंबर बारह है, अनिवार्य का विपरीतार्थक शब्द है, या अनिवार्य का विलोम शब्द होगा ऐच्छिक। क्वेश्चन नंबर तेरह है, अधुनातन का विलोम है, तो अधुनातन का विलोम होगा पुरातन। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अमावस्या का विलोम है, तो अमावस्या का विलोम होगा पूर्णिमा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अतरंग का विलोम है, तो अतरंग का होगा बहिरंग।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, विश्लेषण का विलोम है, तो विश्लेषण को होगा संश्लेषण। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, जागृति का विलोम है, तो जागृति का विलोम होगा सुसुप्ति। क्वेश्चन नंबर अठारह है, राग का विलोम है, तो राग का विलोम हो जाएगा द्वेष। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, करुण का विलोम है, तो करुण का विलोम होगा निष्ठुर। क्वेश्चन नंबर बीस है, निष्काम का विलोम है, तो निष्काम का विलोम हो जाएगा सकाम। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, उत्तम का विलोम है, तो उत्तम का विलोम हो जाएगा अधम। क्वेश्चन नंबर बाईस है, महान का विलोम है, तो महान का विलोम हो जाएगा तुच्छ। क्वेश्चन नंबर तेईस है, दुखी का विलोम है, तो दुखी का विलोम क्या होगा? सुखी। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, विवेकी का विलोम है, तो विवेक का विलोम हो जाएगा अविवेकी। सी सही इसमें आंसर होगा अविवेकी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, कर्मणि का विलोम है, तो कर्मणि का विलोम होगा अकर्मण्य। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, गणतंत्र का विलोम है, तो गणतंत्र का विलोम होगा राजतंत्र। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, परतंत्र का विलोम है, तो परतंत्र का हो जाएगा स्वतंत्र। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, विनत का विलोम शब्द है, तो विनत का विलोम शब्द हो जाएगा उदत। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, मंडन का विलोम शब्द है, तो मंडन का हो जाएगा खंडन। क्वेश्चन नंबर तीस है, उपकार शब्द का विलोम है, तो उपकार शब्द का विलोम हो जाएगा अपकार। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, आस्तिक का विलोम है, तो आस्तिक का विलोम क्या होगा? तो आस्तिक का हो जाएगा नास्तिक। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, धवल का विलोम है, तो धवल का विलोम हो जाएगा मलिन। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, जंगम का विलोम शब्द है, तो जंगम का विलोम शब्द हो जाएगा अस्थावर। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, अस्थावर का विलोम शब्द है, तो इसका हो जाएगा जंगम। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, दानव का विलोम है, तो दानव का विलोम क्या होगा? मानव। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, अधोगामी का विलोम है, तो अधोगामी का विलोम होगा ऊर्ध्वगामी। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, आदान का विलोम है, तो आदान का विलोम हो जाएगा प्रदान। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, अनुकूल का विलोम है, तो अनुकूल का विलोम होगा प्रतिकूल। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, अनंत का विलोम है, तो अनंत का विलोम हो जाएगा अंत। क्वेश्चन नंबर चालीस है, अगम का विलोम है, तो अगम का विलोम हो जाएगा सुगम। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, कठोर का विलोम है, तो कठोर का विलोम हो जाएगा कोमल, कठोर का कोमल। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, न्यून शब्द का विलोम है, तो न्यून शब्द का विलोम क्या होगा? न्यून का हो जाएगा अधिक, आंसर होगा ए अधिक। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, प्रस्थान का विलोम है, तो प्रस्थान शब्द का विलोम क्या होगा? आगमन। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, स्पष्ट का विलोम है, तो स्पष्ट का विलोम क्या होगा? अस्पष्ट, स्पष्ट का विलोम अस्पष्ट। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, श्याम का विलोम है, तो श्याम का विलोम क्या होगा? तो श्याम का विलोम हो जाएगा श्वेत, आंसर होगा सी श्वेत। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, उत्तीर्ण का विलोम है, उत्तीर्ण का विलोम क्या होगा? अनुत्तीर्ण। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, प्रदान का विलोम है, तो प्रदान का विलोम हो जाएगा आदान। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, उदय का विलोम है, तो उदय का विलोम क्या होगा? अस्त। क्वेश्चन नंबर उनचास है, अमृत का विलोम है, तो अमृत का विलोम हो जाएगा विष। क्वेश्चन नंबर पचास है, इहलोक का विलोम है, तो इहलोक का विलोम हो जाएगा परलोक। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।